आज बात करने वाले second font category के बारे में जिसका नाम है sans serif fonts सबसे पहले इस word को समगते हैं जैसे sans serif sans का मतलब होता है without ये एक French word है इसका पूरा मतलब है without serif जैसे मैंने आपको समझाया था first category जो है serif fonts उसमें एक letter होता है उसके last में एक चोटी सी line होते है मतलब stroke होता है तो वह होता है serif sans serif का मतलब बिना serif वाला मतलब बिना scroll को वाला font screen पर देखो ये जो सारे आपको fonts दिख रहे हैं एक तम plane एकडम clean है इनकी जो corners पे कोई भी stroke निया कोई भी line में इसका मतलब ये है sans serif fonts इन phones को हम काफी जगा यूज कर सकते हैं एक तो ये simple होते हैं एकडम clean होते हैं और ये multi talented होते हैं हम इसे apps में websites पे डिजिटल इंट्रफेस पे advertisements में movies posters में भी यूज कर सकते हैं मतलब कि हमारे पर साफी सारे option होते हैं यूज करने की बस तरीका नरे लग हो सकते हैं कि हाँ यहां पर इस तरीके से यूज करना है यहां पी यह फोंड यूज करना है एक तो यह design में clean look देते हैं उसके बाद modern look देते और professionalism look दे देते हैं जब तक हम प्राइए नहीं करेंगे जब